नमस्कार, मैं डोक्टर हार्थिक मंडलिया, क्लासिक हेल्थ केर पाउनगर बुझराच से आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है इस नए वीडियो में, आज हम बात करेंगे बालों के स्वास्थ के लिए क्या भोजन, क्या फूट जरूरी है, जिसे बाल हेल्दी रह सके, बाल स्वस्थ रह सके एसे कौनसे फ्रूट है, कौनसी सबजिया है, जिसे बालों का स्वास्थ मेंटेन किया जा सके चलिए स्टार्ट करते बालों को स्वास्थ रखना उतना ही जरूर है जितना हम अपने सरीर पे ध्यान देदे सरीर का खयाल रखते है आज कल की भागदोडवरे ये लाइफ में हम कुछ बात अएसी है कि उसके ऋपर हम गोर ही ने करते हैं उसके ऊपर हम ध्यान ही ने देते हैं तो बहुत ही महतोपून है अपना जो डाएट है वो बहुत important है डाइट में पूरा ऐसा हमको आयोजन करना चाहिए कि पूरे प्रोटीन, मिनरल्स, विटामिन्स है, जो खनीश है, सब एलिमेंट से प्रोपर तरीके से प्रोपर मादरा में हमें मिले और खास तोर पे जिसको बालों की समस्या है, उनके लिए मैं खास बताने वाला हूँ कि उनको क्या-क्या डाइट लेना चाहिए जिससे बालों को हेल्थी बना सके, बालों का स्वास्त सुधार सके और बालों के related जो कुछ भी समस्या है, जो कुछ भी hair problem है, उनको आँ इसे clear कर सकें आपको बालों के related कोई भी समस्या है, कोई भी problem है, तो इसे follow करने से एफ food आपके diet में सामिल करने से आपको काफी हद तक फाइदा होने वाला है अगर आपकी hair treatment चल रही है, तो भी आप इसे follow करके, आपके hair की अच्छी health आप कर सकते हमेरे जो रिशी मुनी हो थे, पहले के समय में, उनके बाल कैसे काले रहते थे, बिल्कुल स्वस्त थे तो वो बिल्कुल natural diet करते थे, और उनके जो nutrition value है, वो पूरी तरह से उनको मिले, ऐसा वो प्रयोजन करते थे तो हमें भी सब organic चीज लेनी है, और अपने खान पान में, और पूरे दिन की जो अपने schedule है, उसमें थोड़ा सुदार करना है कि हम क्या खा सकते पहले, कि जिसे बाल, बालों को हम healthy बना सके तो सबसे पहले हम बात करेंगे fruits की, अचा fruits में देखा जाए तो बहुत ही अवल दर्जे का, मतलब first category में जो fruit आता है, ओ आउला, जी हाँ यह आईरुवेद की एक जड़ी बूटियों भी आप कह सकते हैं और एक fruits भी है, तो यह fruit आउला, आउला का रस ले सकते हैं, और थंडियों के मोसम में, सर्दी की season में, यह असानी से मिल जाता है बाजार में, मार्केट से आप ताजे हरे आउले लेके आईए, और आउले के टुकडों के साथ, हरी हल्दी जो मार्केट में easy available है, उनके दो तिन छोटे छोटे टुकडे, आप मिक्सी में डाल के पीस करके, थोड़ा पानी मिला के उसमें, juice बना के पीस सकते हैं, यह daily आप लीजिए, इसके साथ आप ले सकते हैं, कीवी ले सकते हैं, कीवी भी बालों के लिए बहुत बढ़िया है, दूसरा आप ले सकते हैं, निम्बू पानी, yes, जो lemon juice है, वो भी बालों के लिए अच्छा है, अब दूसरी बात करते हैं, salad में हम जो लंच लेते हैं, डिनर लेते हैं, उसमें कौन-कौन से salad ले सकते हैं, उसमें आप हरी पत्ती वाली सबजी ले सकते हैं, जैसे कोबिज है, फिर spinach है, या ब्रोकली है, वो सब salad में आप mix करके, तुफेर को या राद को आपके बोजन में ले सकते हैं, जिसमें iron है, तो iron से क्या रहेगा कि बालों को portion मिलेगा, हाँ, एक बात है, बालों के लिए बहुत सारे protein की ज़रूरत है, बी complex है, सब vitamins है, minerals है, omega 3 है, ऐसे बहुत सारे elements है, जो बालों को लिए, बहुत ही important है, और वो सब हमें मिलेगे कहां से, naturally, food में सही मिलेगे न, yes, तो हमें हमारा ऐसा diet plan बनाना है, जिसमें हम ऐसा रही nutrition value इकठा करके, बालों को growth बढ़ा सके, और बालों की जो समस्या है, वो दूर कर सके, तो इसके लिए हमारा पूरा focus रहेगा, कि हम क्या आहार में किसको, कौन-कौन से food सामिल करें, जिसे बालों को हम स्वस्थे रख पाए, salad में आप carrot, गाजर ले सकते, beetroot ले सकते, और आप अलग-अलग इन दोनों का juice बना के भी ले सकते, पूरा diet schedule बनाए, पूरे हपतेगा, कि एक दिन हम कीवी लेते, दुसरे दिन हम एक carrot का juice पेएंगे, फिर एक दिन हम बीड का juice निकाल के पेएंगे, एक दिन हम आवलाव और हल्दी का juice पेएंगे, और दुसरी एक चीज़े है, पत्यदार सबजिया, उनका भी हम juice बना के पी सकते हैं, तो कुछ न कुछ diet में ऐसे सामिल कीजिए, जिसे बालों को पूरा nutrition value मिल पाएंगे, दुसरा दुपिर को खाने में, उम जो डाले हैं हम जो दालों का इस्तमाल करें, खास तोर पर राजमा है, राजमा भी अच्छा है, शोया भी नहीं, वो भी बालों के लिए अच्छा है, और डेट्स आप ले सकते हैं खजूर फिर फ्लैक्सीड अच्छा फ्लैक्सीड का इस्तमाल आप खाने के बाद मुख्वास के रूप में ले सकते हैं बाजार में तैयार भी मिलता है जिसे अलसी से हम जानते हैं तो मुख्वस के रूप में आप फ्लेक्सिट का जरूर समाविस्थ कीजिए कि आपके फूड में खाने के बाद मुख्वस ले और दूसरी एक बात जो डेड से फ्लेक्सिट है वो गरम तासिर वाले लोगों के लिए हिताव नहीं है वो नहीं ले सकते क्योंकि उसकी तासिर गरम है उससे गर्मी बढ़ती है उसके हेल्थ बेनेफिट बढ़िया है बहुत सारे मगर जिसको पीत का प्रोब्लम है ऐसी डीटी है उनके लिए यह वर्जी थे मतलब ना ले तो ज़्यादा आचा है बाकी आप ले सकते इसके लिए अचा ड्राइव फ्रूट में जैसे मैंने पहले बताया डेट्स खजूर ले सकते फिर बढ़ाम ले सकते जी हाँ बढ़ाम में विटामिन ए है और ऐसी बहुत से नुट्रिशन वेल्यू है जो बालों के लिए जरूरी है अब दो तिन बढ़ाम कच्चा चबा चबा के के खाईए दूसरा आप पूरे दिन में एक अखरोट ले सकते अखरोट भी बालों के लिए उतना ही फाइदे मन है सकरकंद है सकरकंद में बायोटीन है तो सकरकंद भी आप ले सकते है उबाल के ले सकते है या फिर उसकी सबजी बना के ले सकते है शुद्ध गाई का घी य यह भी बहुत जरूरी है, बालों के स्वास्थे के लिए, तो गाए के घी को भी आप सामिल केजिए, जो कुछ भी आप भोजन बनाए, उसमें गाए का घी इस्तमाल करें, और वो शुद्ध ओरिजिनल होना चाहिए, दुसरी बात है, कि सुखा नारियल, जी हाँ, सुखा ना है, जैसे नारियल का तिल बालों के लिए लगाने में अच्छा है, वैसे ही नारियल, खाने के लिए भी उतना ही उसमें पोशक तत्वा है, जो बालों की हेल्थ के लिए बहुत जरूरी है, तो सुखे होए नारियल को आप रूजाना, चबा-चबा के खाए, दुसरा, जैस खान पान जरूरी है वैसे ही हमेरी लाइफस्टेल है वो भी बहुत इंपोर्टन्ट है बालों के लिए तो बालों की केर कैसे करें उनके विशय पे हमने एक वीडियो पहले से ही बना के रखाएं वो भी आप देख लें बालों को स्वस्थ रखने के लिए कुछ परहेज भी बहुत ही जरूरी है जैसे तेली ये पदार थे कुछ मसालेदार मिर्च मसाला वाला हम भोजन खाते है उनको एवोईट करना चाहिए नमक का अधिक इस्तमाल जो हम खाने में करते है उसको भी हमें एवोईट करना है फास्थ फुड और जंक फुड से बालों की समस्या अधिक तर बढ़ती है और चाई कोफी जैसे कुछ व्यसन है तंबाखु है शराब है वो भी बालों के लिए बहुत ही नुकसान देई है तो ए सबी चीजे हमें नहीं लेनी चाहिए है तो ऐसे जो सारी बाते मैं ने आपको बताई है इसे आपके डाएट में जरूर शामिल करें उसमें जो यूतृशन स्टवह है जो बालों के लिए जो एलिमेंट्सकी जरूर है वह सारी जरूरत है इन सारे प्रकार के आहार से आपूट помощью की पूरती हो और उसमें पोशक तत्वा भी इतने हैं जो कुछ-कुछ हेल्थ के रिलेटेट कुछ प्रोब्लेम में भी आपके लिए बहुत ही इंपोर्टन होने वाले हैं अगर आप मेरी चैनल पे नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें शेर करें अपने दोस्तों के साथ और कॉमेंट करें तो चलिए, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए स्वस्त रहे, मस्त रहे, तंदु रस्त रहे, नमस्कार